एल्विश यादव को नोएडा पुलिस ने किया गिरफ्तार, सांपों के जहर से जुड़ा है मामला। नोएडा पुलिस ने यहां एक पार्टी में नशे के लिए सांप के जहर के संदिग्ध इस्तेमाल की जांच के संबंध में यूट्यूबर एल्विश यादव को रविवार को गिरफ्तार कर लिया। अधिकारियों ने यह जानकारी दी कि यादव पिछले साल तीन नवंबर को यहां सेक्टर उनचास थाने में दर्ज प्राथमिकी में नामजद छह आरोपियों में से एक है। अधिकारियों ने कहा कि पांच अन्य आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया था, लेकिन फिलहाल वे जमानत पर बाहर हैं। उन्होंने बताया कि मामला वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के प्रावधानों और भारतीय दंड संहिता की आपराधिक साजिश से संबंधित धारा 120 बी के तहत दर्ज किया गया था। बाद में मामले को जांच के लिए सेक्टर उनचास से सेक्टर 20 थाने में स्थानांतरित कर दिया गया। अतिरिक्त पुलिस उपायुक्त नोएडा मनीष मिश्रा ने पीटीआई को बताया, मामले की जांच कर रहे सेक्टर 20 थाने की एक टीम ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। Reality show Bigg Boss OTT के विजेता यादव ने मामले में संलिप्तता के आरोपों से इनकार किया है। पुलिस ने पूर्व में उनसे पूछताछ की थी। मामले में सेक्टर उनचास थाने के प्रभारी उप निरीक्षक को हटा दिया गया था, जहां प्राथमिकी दर्ज की गई थी। यह मामला पशु अधिकार समूह पीपल फॉर एनिमल्स पीएफए के एक अधिकारी की शिकायत पर दर्ज किया गया था। गत तीन नवंबर को सेक्टर इक्यावन स्थित एक बैंकेट हॉल से पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया था, जो उनके पास से पांच कोबरा सहित नौ सांपों को मुक्त कराया गया था। आरोपियों के पास से सांप का 20 मिलीलीटर जहर भी जब्त किया गया था। हालांकि पुलिस अधिकारियों ने कहा था कि यादव पार्टी हॉल में मौजूद नहीं थे और वे नशे के लिए सांप के जहर के इस्तेमाल के पूरे मामले में उनकी भूमिका की जांच कर रहे हैं। पीएफए अध्यक्ष और भारतीय जनता पार्टी भाजपा की वरिष्ठ नेता मेनका गांधी ने यादव पर सांप का जहर अवैध रूप से बेचने में शामिल होने का आरोप लगाया और उनकी तत्काल गिरफ्तारी की मांग की। गत चार नवंबर को यादव को राजस्थान के कोटा में पुलिस ने पूछताछ के लिए उस समय कुछ देर के लिए रोका था, जब वह अपने दोस्तों के साथ कार में यात्रा कर रहे थे, लेकिन जल्द ही उन्हें छोड़ दिया गया।